नमस्कार, आप देख रहे हैं dtvbharat, आपके साथ मैं शर्मिला चौहान। इस वक्त बिहार दो दो महामारियों को झेल रहा है। एक ओर corona महामारी है तो दूसरी ओर Blackfungus. Blackfungus के जो मामले हैं वो लगातार बिहार में बढ़ते जा रहे हैं। आईजीआईएमएस की बात करें तो फिलहाल चौरासी मरीज आईजीआईएमएस अस्पताल में भर्ती है, जिनमें से करीब आठ मरीजों ने दम तोड़ दिया है। बता दें कि Blackfungus का असर सबसे अधिक मस्तिष्क पे पड़ता है, आपकी आंखों पे पड़ता है और इसको लेकर भी लगातार डॉक्टर भी ये सलाह दे रहे हैं कि आप ज़्यादा से ज़्यादा corona से बचाव करें। लगातार यही कहा जा रहा है कि आप corona से बचाव करें, क्योंकि corona होने के बाद जब आप corona से जंग जीत जाते हैं उसके बाद Blackfungus आपको होता है। Blackfungus से वही शख्स ग्रसित होता है जिसकी इम्यूनिटी कम है या फिर वो डायबिटीज या किसी अन्य बीमारी का शिकार है। इसको लेकर सरकार की भी यानी बिहार सरकार की भी चिंता बढ़ चुकी है, जिसको लेकर बिहार के मुखिया नीतीश कुमार ने सर, बिहारवासियों के नाम एक संदेश दिया है। नीतीश कुमार ने ट्वीट किया है और ट्वीट कर जनता से उन्होंने अपील की है और साथ ही साथ जनता को उन्होंने एक संदेश भी दिया है। नीतीश कुमार ने लिखा है कि बिहार में Blackfungus के मरीजों की संख्या में वृद्धि हुई है। स्वास्थ्य विभाग को सभी चिकित्सा महाविद्यालय और अस्पतालों में उसके लिए इलाज के लिए आवश्यक व्यवस्था करने को कहा गया है। corona से बचाव के लिए लगातार सावधानी जरूरी है। तो नीतीश कुमार ने साफ तौर पे जनता को यह संदेश भी दिया है और जनता को ये जवाब भी दिया है, उन्हें ये जानकारी भी दी है कि Blackfungus से निपटने के लिए लगातार स्वास्थ्य विभाग को कई अहम दिशा निर्देश दिए गए हैं, कई स्वास्थ्य सुविधाओं को किया जा रहा है। उन्होंने ये लिखा है कि सभी चिकित्सा महाविद्यालय और अस्पतालों में इलाज के लिए आवश्यक व्यवस्था का निर्देश दे दिया गया है। आवश्यक जो व्यवस्थाएं हैं Blackfungus से निपटने के लिए, जो भी व्यवस्थाएं हैं, जो भी चिकित्सीय व्यवस्थाएं हैं, उन्हें करने का निर्देश दे दिया गया है। और इसी के साथ सीएम नीतीश कुमार ने जनता को ये भी संदेश दिया है, उनसे ये भी अपील की है कि corona से बचाव के लिए लगातार सावधानी जरूरी है। जाते-जाते उन्होंने लोगों से ये अपील की है कि आप सावधान रहें corona को लेकर, क्योंकि corona महामारी जिस तरह से बढ़ रही है और अगर दूसरे लहर की बात करें तो दूसरे लहर में कहीं ना कहीं बिहार ने corona के बढ़ते प्रकोप पर काबू तो पा लिया है, लेकिन जिस तरह से corona का प्रकोप बढ़ चुका था या बढ़ रहा था, ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि सावधानी हटी तो दुर्घटना घटी। यानी यदि आप लापरवाही बरतेंगे, यदि आप सावधानी नहीं बरतेंगे तो हो सकता है कि corona एक बार फिर से रफ्तार पकड़ ले। तो इसको लेकर सीएम नीतीश कुमार ने ये संदेश दिया है, ये अपील की है जनता से, बिहार की जनता से कि आप corona को लेकर बिल्कुल सतर्क रहें, बिल्कुल भी लापरवाही ना बरतें।